भारतिय प्राक्रतिक राल एवं गोंट संस्थान के माध्यम से लाक वैल्यू चेन पर एक एने आईपी राश्ट्रिक कृशी नवुन मेशी परियोजना चलाई जा रही है। भारतिय प्राक्रतिक राल एवं गोंट संस्थान ने इस पौदो को लाक के उत्पादन के लिए उप्योग करना शुरू कर दिया है। सिचाय की कमी वाली छेत्र में शीतकाल और सिचाय वाली छेत्र में उश्मकाल में समी लता पौदे पर लाक फसल की उत्पादन की जाती है। बीच द्वारा आसानी से इसकी खेती संभव है। पौदा तयार करने के लिए बीजो को नर्सरी में दो तरह से उप उप जाया जाता है। उच्चतल सीट बेड एक दशंवलव दो मीटर गुना नौ मीटर छेत्रफल में 10 सेंटी मीटर से 15 सेंटी मीटर उचाई का उच्चतल सीट बेड बरसात की दुनों में पौद नर्सरी के लिए बनाया जाता है। यह बिमारियों से होने वाले मिर्त्युतर को कम करता है। मिट्डी को गोबर के साथ मिलाकर एकदम हलका कर लिया जाता है। ततपश्चात मैं के महीने में बीज भोया जाता है। और समय समय पर सीचाई के जाती है। बेट के चड़ाई 1.2 मीटर इसलिए होनी चाहिए ताकि सी चाई में आसानी हो सके पौदो की अच्छी बड़त के लिए वीडिंग की जानी चाहिए पॉली बैग में बीज अंगुरण निसरी पॉली बैग में दो अनुपात एक, अनुपात एक में मिट्टी, बालू और गोबर खाद मिलाकर भर लिया जाता है बैग में जगा जगा छेद कर दिया जाता है ताकि सी चाई का अत्रिक्त पानी पह सके एक पॉली बैग में एक से तीन बीज डाला जाता है गर्मी की दिनों में बैग छाय वाली जगा में रखा जाता है तथा बरसात की दिनों में खुली जगा में छोड़ दिया जाता है पीच साथ दिनों में अंकुरित हो जाता है दो या तीन पौधों की अंकुरण की स्तिती में अतिरिक्त पौधों को हटा कर सिर्फ एक पौधा प्रतिवैंग छोड़ दिया जाता है पौधे रोपन एक फिट गुना एक फिट गुना एक फिट माप का कठ्धा गर्मी के दिनों में सूरिताब की परियाप्त मात्रा के लिए खोद कर उसमें अच्छी तरह सिम लाई हुई मिट्टी और गोवर खाद से भर ली जाती है खाद की मात्रा प्रतिगधा दो से तीन किलोग्राम होती है बरसात की दिनों में जब कुछ दिनों के लिए बारिश रुखती है तो पौधों को पौध्य शाला से निकाल कर तयार खेतों में बोधिया जाता है लिफ्टर का उप्योग पौधों को पेट से उखाडने के लिए किया जाता है जिससे पौधों के जड़ों को कोई छती नहीं पहुचती इस वक्त पौधों की उचाई एक फिट से एक दशमलव पांच फिट होती है अच्छे परणाम के लिए पौधों का रोपन त्रिकुनात्मक बिद्धी से किया जाता है जिसे दो रों में बार्ट दिया जाता है दोनों रों के बीच की दूरी पचास सेंटिमीटर होती है और पौधों से पौधों की दूरी एक मीटर तथा पैड रों से पैड रों की दूरी एक दशमलव पांच मीटर रखी जाते है पौधों के उपर कीट चढ़ाना या कीट संचारन वेवसाइक लाख फुत पादन के लिए पौधों रोंपन के एक वर्ष पर्षचात लाख बीच चढ़ाई जाती है लगबग 20 ग्राम लाख बीच प्रती पौधा पहले वर्ष में दूसरे और उसके बाद वाले वर्षों में इसे बढ़ा कर 50 ग्राम किया जा सकता है अच्छी फसल के लिए बीजों को टेहनी के बीच के भाग में बांधना उचित होता है लाख कीड़ा 21 दिनों तक निकलता रहता है जो पौदों की समूची डाल पर बैट जाता है नर कीड़ा 40 से 45 दिनों के पश्चात निकलता है और सहवास के बाद मर जाता है मादा लाख कीड अब देजी से बढ़ती है या दिसंबर महीने में अधिक्तम होता है लाख से अब मोम बहार निकलता दिखाई देने लगता है अगस्त सितंबर की महीने में एक बार खर पत्वार निकाल देना चाहिए परभक्षी शत्रुकीट मुख्यता काली वा सफेद तितली के पिल्लू दशा लाख को हानी पहुँचाता है लाख की उपर बना सुरंग और छेद देखकर उसकी उपस्तिती की संभावना का अंदाजा लगाया जा सकता है कीट नाशक का छिड़काव फसल बचाओ के लिए कीट नाशक दवा का छिड़काव करना चाहिए यह दवा पौदों में लगने वाली विभिन दुश्मन कीट और पैरासाइट से बचाता है जिसमें सफेद तितली, काली तितली और हरा पतंगा पिलू महत्वपून है है का ज नाशक क्वा की दूस्फित है हम दूस्भा, कि यह दूस्फ! कर दो कर दो निमांकित छिड़काव शेड्यूल अपनानी चाहिए दवा के मिश्रन का छिड़काव तब तक करना चाहिए जब तक वैक्स पूरी तरह बहना जाए प्रापर वेंटिलेशन की कमी और अपर्याप्त सूरिकी रोशनी की वज़े से सूटी मोल्ड की बढ़त होती है जो लाख एवं पौदों की पत्यों को हानी पहुचाता है कभी-कभी यह पौदों की मृत्य उतर को भी बढ़ाता है और प्रकाश शंचलेशन को बादित करता है कार्बिन डाजिम का समय पर छिड़काव से सूटी मोल्ड को रोखने में मदद मिलती है लाख फसली अच्छी बढ़त के लिए पौदों के बीच वाली पत्यों को हटा दिया जाता है जिससे पर्याप्त हवा एवं सूरी की रोशनी मिल सके कभी-कभी जादा लाख के कीड़े बढ़ने से लाख एवं पौधे दोनों मर जाते है लाख का इंक्रा स्टेशन नवम्र की महीने में टहनी से अलग होने लगता है क्योंकि मिट्डी का जल्चतर कभ हो जाता है उस समय सिचाई की जानी चाहिए फरवरी के महीने में फसल पक जाता है उस समय फसल की कटाई के साथ-साथ पौदो की भी कटाई की जानी चाहिए गर्मी तक नई टहनिया आ जाती है जबकि 15 जून से 15 जुलाई के बाद वृद्धी हो जाती है एक गिसान की उस सतन 2 से 2,5 लाग तक की कमाई प्रती हेक्टर हो जाती है जाती है